परीक्षाएँ हम लोग देते हैं, परीक्षा में हम लोग बेसिक गलतियाँ कौन-कौन से करते हैं जिसकी वजह से हमारे 10 से 15 क्वेश्चन या तो गलत गलत हो जाते हैं या तो हम बाद में घर पे आके पछताते हैं ये कैसे सॉल्व होना चाहिए। उनके लिए हम दो तीन बिंदुओं पर बात करेंगे। वैसे 10 बिंदु या 10 से 11 बिंदु हमने डिजाइन किया है विभिन्न परीक्षाओं में हुए गलतियों से, अनुभवों से, खुद के अनुभवों से, तमाम सारे बच्चों के अनुभवों से लेकर के हमने कुछ इस तरीके से बिंदु डिजाइन किया है जिससे आपको अगर परीक्षा देने जाएँ तो आप भी कौन-कौन सी गलती कर सकते हैं, उन गलतियों से अगर आप बच जाएँगे तो आपके 10 से 15 क्वेश्चन, 10 से 15 क्वेश्चन आपके सही हो सकते हैं इन गलतियों को अगर आप सुधार लेते हैं तो। अगर आप इन गलतियों को सुधार लेते हैं तो 10 से 15 क्वेश्चन आपके सही हो सकते हैं बड़े आराम से। ये 10 से 15 क्वेश्चन आपके बड़े आराम से सही हो सकते हैं। तो इस पर हम लोग बात करेंगे। बहुत शॉर्ट वीडियो है, बहुत ज़्यादा समय आपका नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि कैसे आप किन किन गलतियों को कम करते हुए आप ऐसा कर सकते हैं। सबसे पहले आप 60% प्रश्नों को हल कर लेंगे। तो ये कई बार होता है हम पूरे प्रश्न कर लेते हैं और पूरे प्रश्न करने के चक्कर में कई बार ओएमआर का हम सर्कल गोला नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 60% क्वेश्चन कर लेंगे और उन 60% प्रश्नों को हल कर लेंगे। उन प्रश्नों को करने का तरीका भी क्या होगा, जैसे हम अगर पेट की रणनीति पर बात करें तो पेट में आप सबसे पहले हिंदी के क्वेश्चन करेंगे, फिर आप जीएस के क्वेश्चन करेंगे, फिर आप रीजनिंग के क्वेश्चन करेंगे, फिर आप इंग्लिश के क्वेश्चन करेंगे और लास्ट में आप मैथ के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। क्योंकि मैथ के क्वेश्चन में कैलकुलेशन जरूरी है। जीएस के क्वेश्चन में हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ, या तो आपको याद है या तो आपको नहीं याद है। अभी इसकी भी हम बात करेंगे कि अगर आपको नहीं याद है तो आप उस रणनीति को कैसे बनाएँगे, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इस क्रम में अगर आप हल करेंगे ऐसे कि जो या तो हाँ है या तो ना है, ऐसे प्रश्नों को आप लेंगे और क्रम आप लेंगे तो आपको, जैसे कई बार हम मैथ खूब लगाए होते हैं, लगता है मैथाचार्य हैं सबसे पहले हमारे, लेकिन मैथ बिना कैलकुलेशन के नहीं लगेगा, ठीक। तो जितना टाइम मैथ के क्वेश्चन लगाने में लगेगा उससे कम क्वेश्चन, उतना उससे कम क्वेश्चन आपको हिंदी या जीएस में लगेगा। इसलिए सबसे पहले आप, कई बार क्या होता है, कुछ लोग समय के अभाव में प्रश्न छूट जाते हैं, कई बार जानते हुए प्रश्न छूट जाते हैं, तो आप पहले राउंड में 60% क्वेश्चन कर लेंगे और उनको आप सर्कल भी कर लेंगे। और सर्कल करने में सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत प्रैक्टिकली बात बताने जा रहा हूं। जैसे अभी आप देखिए, आप मोटे पेन का प्रयोग करिए, पतले पेन का नहीं। जैसे अभी हमने ये, ये मान लिया सर्कल है और इसको हम भर रहे हैं, ठीक है, एक ये सर्कल है, एक ये सर्कल है। अब अभी सपोज कीजिए हम पेन अपना मोटा कर लें, अब ये एक ही बार में भर जाएगा। तो जो पेन की निब होनी चाहिए, आपको सदैव मोटे पेन के निब यूज करना चाहिए, पतले पेन का नहीं। आप दोनों सर्कल में देखिए, ये जल्दी भर गया, ये देर से भरा, प्लस पहले से प्रैक्टिकल करके जाएँ।
तो ये हम लोग इस पर बात किए। नहीं वाले प्रश्नों पर विशेष ध्यान देखें, क्योंकि कई बार नहीं शब्द यहाँ लिखा होता है सबसे लास्ट में, और हम नहीं वाले ध्यान नहीं देते हैं, और सबसे विकल्प उसका वो होता है जो हाँ वाले विकल्प होते हैं, तो कई बार हम हाँ वाले विकल्प पर ही लगा देते हैं। इसलिए हमें प्रश्नों की नकारात्मक प्रवृत्ति को समझना चाहिए। निम्न में से मसाले का उत्पादन कहाँ नहीं होता है, पता चला अपन केरल ठोंके चले आए, ठीक है। तो निम्न में से किसके शपथ एवं प्रतिज्ञान की व्यवस्था इस अनुसूची में, अनुसूची तीन में नहीं है? अब अपन शपथ एवं प्रतिज्ञान याद किए हैं, राष्ट्रपति पे मार के चले आए। तो नहीं वाले प्रश्नों की प्रवृत्ति को भी हमको पढ़ करके ध्यान देना होगा। ओएमआर सीट पर खूब प्रैक्टिस करें, ये, ये बाद की बात है, क्योंकि ये आपको स्टार्टिंग से करना चाहिए, अभी ये समय चला गया। ओएमआर सीट से पर प्रैक्टिस करने से अच्छा ही होता है, सर्कल करने का तरीका, रोल नंबर फिल करने का तरीका, ये सब आपको पहले पता चल जाता है, जिसमें समस्याएँ खत्म हो जाती हैं। आइए आगे चलते हैं हम लोग। अब इसके बाद आता है तथ्यों को खूब पढ़ें, याद ना करें। ये तब है परीक्षा के पहले की बात है, क्योंकि सामने विकल्प आएगा तो तथ्य आपको याद हो जाएँगे, क्योंकि यहाँ आपको लिखना नहीं है। आप चीजों को कितनी बार पढ़ लिए हो, जब आप कई बार पढ़े रहोगे याद करने की अपेक्षा, तो जब वो विकल्प आपके सामने आएगा तो फटाक से याद हो जाएगा। एक चीज हम यहाँ और डिस्कस करेंगे, जैसे किसी भी चीज के चार विकल्प हैं, ठीक है, किसी भी चीज के चार विकल्प हैं सपोज कीजिए, तो दो विकल्प, एक, दो, तीन, चार, ये चार विकल्प हैं। कई बार दो विकल्प आपके संबंधित नहीं होते, केवल विकल्प दो संबंधित होते हैं। तो हमें जिन प्रश्नों का उत्तर नहीं आता है उनको हमें यह देखना चाहिए कि जो विकल्प संबंधित नहीं है पहले उनको काट दें, फिर इन दोनों में देखें कि कौन अधिक हो सकता है, और अगर नकारात्मक नहीं है तो आप विकल्प पे मार दें। तो इस तरीके से भी आप विकल्पों का प्रयोग कर सकते हैं। इसको एनालाइजिंग मेथड बोलते हैं, इसको अगले वीडियो में हम आपको बताएँगे। संस्थान द्वारा दिए गए सभी रामबाण, SHIVA COMPETITION HUB के द्वारा सभी विषयों के का रामबाण दिया गया है, ठीक है, और उसको आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ लेंगे। जिनके पास नहीं है वीडियो, बहुत सारे लोग देखेंगे, तो आप हमारे SHIVA HUB यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएँगे। अगला जब भी कोई एग्जाम होगा तो आपको पीडीएफ के रूप में हमारा SHIVA HUB का टेलीग्राम चैनल है, उससे आप यहाँ संस्थान का जो नंबर है बहत्तर तैंतीस पचासी एक हजार जो सीरीज पे चल रहा है, इससे कांटेक्ट कर लेंगे तो आपको SHIVA HUB के टेलीग्राम चैनल से जोड़ दिया जाएगा। परीक्षा के पहले हम लोग हर विषय का तीन तीन चार चार पेज में रामबाण जारी करते हैं और मैक्सिमम क्वेश्चन उससे फंस जाते हैं, तो हम लोग उसकी बात करते हैं जो हमारे संस्थान में रामबाण दिए जाते हैं। इसको कई बार रिवीजन करें।
नोट्स में दिए गए महत्वपूर्ण बिंदुओं को कई बार पढ़ें, जो नोट्स आपने खुद बनाए हो। ठीक है, रात्रि में देर तक पढ़ने की अपेक्षा सुबह जल्दी उठें और ये पहले से ही आदत डालें। ये ये आपकी जैसे परीक्षा का समय है, आप उस हिसाब से इन बिंदुओं को देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हो सके तो क्लास नोट्स में से महत्वपूर्ण बिंदुओं को एक जगह लिख कर रखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम क्लास नोट्स बनवाई जाती है तो क्लास नोट्स के बाद में हम लोग शार्ट नोट नहीं बनाते, या उन्हीं क्लास नोट्स में आप क्या करें, हाईलाइट कर लिया करें बिंदुओं को। कई बार हम लोग जो पढ़ाते हैं तो चैप्टर खत्म होने के बाद में उनके वन लाइनर नोट करा देते हैं, खासकर वनडे एग्जाम के लिए, जो वन लाइनर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और अगर इन बिंदुओं को आप ध्यान देते रहेंगे तो यही हाल होगा। एक दिन तेरे मोहल्ले में जबरदस्त शोर होगा, एक दिन तेरे मोहल्ले में जबरदस्त शोर होगा, अगर तेरे मेहनत में भरपूर जोर होगा। आइए आगे चलते हैं। तो इन अगर हो सके तो क्लास नोट्स में से आप लिख करके कुछ नोट्स बना लीजिए, वन लाइनर नोट्स बनाए रखेंगे। वैसे हम लोग जो रामबाण अवेलेबल कराते हैं वो वन लाइनर ही अवेलेबल कराते हैं, तो इसका विशेष ध्यान रखेंगे। ओएमआर सीट में दो गोले करने से बचें। कई बार क्या होता है, कुछ लोग इसको थोड़ा सा देख लें, एक गोला ये है, एक गोला ये, कई बार हम लोग इसको गोला कर दिए, अब इसको काट देते हैं, हम लोग ये गोले कर देते हैं। तो ये ध्यान रखें कि इस चीज से बचें, वो प्रश्न फिर चेक नहीं होगा, वहां पर समय बर्बाद न करें अपना आप। तो दो करने से अधिक डार्क कर दें। कई बार क्या होता है, सर्कल करना है, कुछ लोग इस तरीके से है, हो गया सर्कल, इसको प्रॉपरली भरें और अंदर की तरफ भरें, ध्यान रखें बाहर की तरफ अगर भरेंगे तो आप दूसरे सर्कल में चले जाएंगे। कई बार ये है सर्कल, आप ऐसे किए तो बाहर निकल सकते हैं, तो इसको अंदर की, अंदर की तरफ आप भरें गोला। दूसरी चीज, पेन मोटा प्रयोग करें। ध्यान, कई बार हमने पेन मोटा प्रयोग करें, हमने प्रैक्टिकल करके अभी दिखाया है आपको, ठीक है। अधिक कर दें, गोला करते, गोला करने पर ज्यादा समय वेस्ट ना करें। कुछ लोग क्या है, देखिए सर्कल करने का सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप लीजिए सर्कल आपका कंप्लीट हो जाए, ठीक है। अब कुछ लोग उसी में एकदम किए हैं, काफी समय दिए हैं, तो प्रॉपरली गोला कर दें जिस, जिसको मशीन पढ़ ले, ठीक है, वेस्ट ना करें। पूर्ण अवश्य करें, गोले को पूरा भरें। गोली के लिए मोटे मुंह वाले पेन का अवश्य प्रयोग करें, जिसकी बात हमने किया है कि मोटे निब, अगर ये, ये निब आपकी मोटी होगी, जैसा अभी प्रैक्टिकल करके हमने बताया है, जैसे एक बार फिर से बता देते हैं आपको कि अगर हम इस, इस सर्कल पर लेते हैं तो ये इतना पतला चलता है, ये ऐसे चलता है। अगर हम पेन थोड़ा मोटी ले लेंगे तो अब आप देखो दोनों में डिफरेंस, इसका और इसका। अब इससे गोला देर में भरेगा, इससे गोला जल्दी भरेगा, इसलिए मोटे पेन का प्रयोग करें, सदैव ध्यान रखें, ठीक है। पेन का प्रयोग करें, अर्थात गोला सही से बनाएं, और मोटे पेन का प्रयोग करेंगे तो गोला जल्दी भरेगा, और जल्दी भरेगा तो आपका समय बचेगा। आपको लगता है कि 100 गोला करने में क्या, अगर 100 गोला करने में दो दो सेकंड ज्यादा समय लग गया तो 200 सेकंड आपका हो गया। 200 सेकंड का मतलब 3 मिनट हो गया। 3 मिनट में आप डेढ़ क्वेश्चन, दो क्वेश्चन कर सकते हैं। इसलिए ये छोटे-छोटे, ये 100 मीटर रिले हैं, ये मैराथन नहीं है। मैराथन आपकी परीक्षा एग्जाम वाले हैं।
जो आप एकेडमिक परीक्षाएँ देते हैं, तथ्यों को पढ़कर समझने की कोशिश करें, ना कि रटें। ये तो परीक्षा के बहुत दिन पहले की बात है कि अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो उन एग्जाम में आप विशेष ध्यान रखें कि रटें ना, समझ करके पढ़ें। प्रत्येक खंड में, हाँ ये बहुत महत्वपूर्ण है, इस बिंदु पर बिल्कुल ध्यान देंगे और ये चीज बता भी देंगे लोगों को भी। कई बार क्या होता है, जैसे 100 क्वेश्चन पेट में है सपोज कीजिए, अब 100 में 5 से 10 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो खैहसी होते हैं, जो आपको टेंशन देंगे ही देंगे, गारंटीड। आप चाहे जितना पढ़ के चले जाओ। अपन क्या करते हैं भाई, पढ़े हैं, मेहनत किए हैं, ठीक है, तो बर्दाश्त होता नहीं है, तो क्या करते हैं, पहले हम इन्हीं 5-10 पर जुट जाते हैं। इसके लिए मैं एक स्टोरी सुनाता हूं आपको, बहुत छोटी सी, बहुत शॉर्ट स्टोरी है। एक आदमी एक साल का भोजन अपने रख लिया कि हमें एक साल भोजन जो है रख लेते हैं। उस एक साल में व्यक्ति ने के लिए 3 दिन का भोजन नहीं था, 365 दिन में तीन सौ बासठ दिन का भोजन उसके पास था। उसने कहा 3 दिन के लिए हम भूसा खा लेते हैं। वो 3 दिन भूसा खा के मर गया, यानी कूड़ा करकट खा के मर गया, तीन सौ बासठ दिन का भोजन रखा रह गया। हम लोग कई बार क्या करते हैं, स्टोरी बहुत महत्वपूर्ण ध्यान रखिएगा, 5-10 क्वेश्चन के चक्कर में 90 से 95% क्वेश्चन हम खराब कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ये हमारे बहुत ज्यादा समय लेकर चले जाते हैं। हर सेक्शन में 2-3 क्वेश्चन ऐसे होंगे तो खैहसी होंगे, आपको टेंशन देंगे देंगे, बिल्कुल गारंटीड है। आप उन पे ध्यान न दो, आप ध्यान दीजिए हर सेक्शन के 90% पे 10% को बाद में जब समय बचेगा तब उनको इंच इंच काटा जाएगा और पाव पाव बांटा जाएगा, ठीक है। तो इसी बात के प्रत्येक खंड में 5 प्रश्न 10 प्रश्न के लिए चिंता ना करें, 90% प्रश्नों के लिए चिंता करें, ठीक है। जो आपको 10% ऐसे होंगे जो आपको विचलित कर सकते हैं, इनको छोड़कर 90% प्रश्नों पर आप विशेष ध्यान दें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाद में समय बचेगा तब इन 5% को देखा जाए। कई बार एक क्वेश्चन मान लिया मैथमेटिक्स का या जीएस का कोई आ गया, अपने को नहीं आता है, आप सोच रहे हैं कैसे लगेगा, क्या होगा, कैसे नहीं होगा, वो लंबा समय लेगा। इसीलिए पहले जो आता है उसको सॉल्व कर लीजिए, उसको ओएमआर पे सर्कल कर लीजिए, जिससे आपका समय बचे और छूटे ना। ठीक, आइए आगे चलते हैं। पांच प्रश्न, पांच परसेंट प्रश्न खैहसी होते हैं जो हमने बताया आपको, ये आपका 30% टाइम लेके चले जाते हैं। सोचिए, ये आपका 30% टाइम लेकर चले जाते हैं और यही हम सिलेक्शन से पीछे हो जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, उन 5% को लिफ्ट नहीं दीजिए। लास्ट में जब समय बचे तो 5% को लिफ्ट दीजिए, नहीं तो लिफ्ट ना दीजिए। जा बेटा तो 5% से 95% क्वेश्चन आप कर लोगे, 5% नहीं करोगे तो भी सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है।
अपना हंड्रेड परसेंट प्रयास करें। बाकी गुरु ईश्वर और SHIVA COMPETITION HUB की पूरी टीम आपके साथ है, आपको आशीर्वाद दे रही है, ठीक है। हम लोगों ने जो रामबाण दिया उसमें हम लोग, ये हमारे संस्थान का के बारे में है थोड़ा सा, ठीक है। हम लोगों ने अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान, भूगोल, करंट, इन सभी का रामबाण हम लोग हर परीक्षा से पहले जारी करते हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप नए हैं। दूसरा, हमारे संस्थान के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, जिससे अगली बार कोई परीक्षा हो तो आपको रामबाण मिल जाए और आप अपने परीक्षा का पेट फाड़ दें और सफलता निकाल लें। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से हम आप सभी के अच्छे परिणाम के लिए, आपकी सफलता के लिए ईश्वर से कामना करते हैं। आप जल्दी सफल हो, जल्दी नौकरी मिले, अच्छा जीवन जिए। बहुत बहुत धन्यवाद।